नमिश्कार इन खबर में आप सभी का सुवागत है कुरोनमा हमारी के प्रकोप ने हमारे आसपास की कई चीजों को पूरी तरह से बदल दिया कुछ साल पहले तक कभी कबहर इस्तमाल होने वाला मास्क अब दिन चर्या का हिस्सा बन चुका है इसके साथ ही मास्क के उपर भी बज़ार का प्रियोग होने लगा है इसकड़ी में ताजा नाम जुड़ा है सोने से बने मास्क का जिसे पटना के एक जुएलरी एक्जिवेशन में प्रदनशी के लिए रखा गया है ये मास्क लोगों को खूब अट्रेक्ट भी कर रहा है ये मास्क ना सिर्फ आपको कुर प्रदेशनी में बाकी गहने भी कम सुंदर नहीं है लेकिन मॉडलों ने जब सोने की मास्क को पहन कर उसका प्रदेशन किया तो लोग वावा करने से खुद को नहीं रोपाए हालकि प्रदेशनी में मास्क खरीदने वालों की संख्या अब तक महस्तीन ही है अभी तक जाने वाले दिनों में सोने की मास्क की डिमांड में बेताहाशा बड़ोतरी होगी उनका मानना है कि शरीरपर धारन के जाने वाले अन्य गहनों की तुनला में यह सोने का मास्क सबसे ज़ादा ।्रेंडी और चेहरे पर विजिबल है 22 केरेट सोने से बना ये मास्क पेराशूट के धागों और मोतियों के धागों को मिला कर तयार किया गया है। इस मास्क का वज़न 25 ग्राम और कीमत 75,000 रुपे से शुरू होती है। सोने के इस मास्क को तयार करने वाली कमपनी SL Gold के जैन सोनी इस प्रोड़क्ट को लेकर काफी उतसाहित है। उन्होंने कहा कि पटना का यह है एक्जिवेशन तरह तरह की गहने डिजाइन करने वालों के लिए बढ़िया मौका है। जहां जोल्रियों ने अपनी प्रतीभा का प्रदिशन किया। यह मास्क पूरी तरह हेड मेट है और यह चेहरे पर खूब अच्छा लगता है। करोनमा हमारी के दौर में पेश किएगा इस Gold मास्क को लेकर काफी पसंद कर रहे हैं। तो आपको यह मास्क कैसा लगा हमारी कॉमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताईएगा। और ऐसे ही खबरों पर रहेगी हमारी नजर आप देखते रहे हैं इनकबर।